हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg स्वागत करता हूं आप सभी का इस वीडियो में और मैं आज आप सभी को बताने वाला हूं कि आप LIC का प्रपोजल फॉर्म नंबर 300 कैसे फिल कर सकते हैं। LIC का ये प्रपोजल फॉर्म आपको कैसे फिल करना है उसको जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कब कब आपको ये प्रपोजल फॉर्म फिल करना है। तो यहाँ पर कोई भी व्यक्ति अगर 18 साल का है या 18 साल से ज्यादा का है और उसके लिए आप इंश्योरेंस पॉलिसी करना चाहते हैं तो उस टाइम पर आपको ये फॉर्म फिल करना होगा। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति 18 साल से कम का है या माइनर है तो उसके लिए आपको LIC का फॉर्म नंबर 360 फिल करना होगा। अब यहाँ पर जो ये LIC का फॉर्म है 300 नंबर, इसमें चेंजेस होते रहते हैं। तो अभी हाल ही में नवंबर 2023 में LIC की तरफ से इस फॉर्म में चेंजेस किए गए थे। तो उन्हीं चेंजेस के बाद जो रिवाइज फॉर्म है उसी को हम जानने वाले हैं कि वो फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। तो आइए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि आपको इसमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन को फिल करना है। अगर आप इस फॉर्म को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये फॉर्म मिल जाएगा, वहां से आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आपके सामने आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास जो फॉर्म है वो है फॉर्म नंबर 300 और जो कि रिवाइज हुआ है 2023 में। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि proposal form insurance on own life, यानी कि अगर आप अपने लिए इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो आपको इस प्रपोजल फॉर्म को फिल करना होगा। अगर आप किसी और के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको फॉर्म नंबर 340 फिल करना होता है। इसीलिए यहाँ पर लिखा गया है proposal form insurance on own life. उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माइनर्स लाइफ के लिए हमें इस फॉर्म को यूज नहीं करना है। जो व्यक्ति 18 साल या 18 साल से ज्यादा का है उन्हीं के लिए हमें इस फॉर्म को यूज करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे एक फोटो का यहाँ पर आपको बॉक्स देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक कलर फोटो पेस्ट करनी है जिसका भी इंश्योरेंस पॉलिसी आप करना चाहते हैं उनका लाइफ टू बी एश्योर्ड, जिसकी भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी करना चाहते हैं उनकी एक आपको कलर फोटो यहाँ पर ऐड करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, अगर आप इनको रीड करना चाहे तो रीड कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो लिखा गया है to be filled by agent और इंटरमीडियरी। तो आपका जो एजेंट कोड है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा और जो आपका मोबाइल नंबर है वो भी यहाँ पर लिखना होगा। तो जो भी आपका कोड है वो यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। उसके बाद अगर आपको अपनी डीओ का कोड पता है तो वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। ये करने के बाद अगर आपने कोई बीओसी जनरेट की है अपनी पॉलिसी के लिए तो बीओसी नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है, उसकी डेट एंटर करनी है और उसका डिपॉजिट अमाउंट भी एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक सेक्शन मिलेगा जहाँ पर लिखा गया है कि जो भी लाइफ एश्योर्ड है उनकी डिटेल्स यहाँ पर आपको मेंशन करनी होगी। जिसका भी बीमा आप करना चाहते हैं उनकी डिटेल्स आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पर कस्टमर आईडी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपके पास कस्टमर आईडी नहीं है तो आपको इसको ब्लैंक छोड़ना है और उसके बाद सी के वाई सी नंबर को भी आपको ब्लैंक छोड़ देना है।
उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको नाम लिखना होगा। तो यहाँ पर जिसका भी इंश्योरेंस करना चाहते हैं उसका फर्स्ट नेम लिखेंगे और यहाँ पर आप लास्ट नेम लिखेंगे। उसके बाद उनका कोई मिडल नेम है तो वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद उनके फादर का नेम आपको यहाँ पर लिखना होगा। यहाँ पर सेम फर्स्ट नेम लिखना होगा आपको और लास्ट नेम लिखना होगा। ये करने के बाद उनकी मदर का नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा। ये भी आप यहाँ पर फर्स्ट नेम और लास्ट नेम में लिख सकते हैं। मिडल नेम है तो आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, जो भी जेंडर है उस पर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा मैरिटल स्टेटस, यानी कि वो मैरिड है अनमैरिड है। अगर मैरिड है तो यहाँ पर आपको मैरिड लिखना है, अनमैरिड है तो आपको अनमैरिड लिख देना है। ये लिखने के बाद आपसे पूछा गया है उनके स्पाउस का नाम, तो यहाँ पर अगर ये व्यक्ति मैरिड है तो उनके स्पाउस का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है, यानी कि उनके हस्बैंड या उनके वाइफ का नाम आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछी गई है, तो जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी है। ये डेट ऑफ बर्थ मेंशन करने के बाद आपसे यहाँ पर एज पूछी गई है, तो जो भी इनकी एज है वो यहाँ पर आपको लिखनी होगी। तो यहाँ पर अभी के लिए हम तेईस साल की एज लिख देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है depending on the plan condition, age last birth और एज नियरर बर्थडे। तो यहाँ पर आपको पता होगा किसी प्लान में लास्ट बर्थडे देखा जाता है और किसी इंश्योरेंस प्लान में एज नियरर बर्थडे देखा जाता है, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको एज मेंशन करनी है। उसके बाद इनका प्लेस ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर एंटर करना है, तो जो भी इनका प्लेस ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद एज प्रूफ के लिए आप क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पर सबमिट कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। अभी के लिए हम यहाँ पर आधार कार्ड लिख देते हैं। तो यहाँ पर नेशनलिटी जो भी है आप उनकी लिख सकते हैं, इंडियन यहाँ पर नेशनलिटी लिखेंगे और सिटीजनशिप भी हम इंडियन लिख देते हैं। अगर यहाँ पर किसी की सिटीजनशिप अलग है तो आप उनकी कंट्री का नाम भी यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर permanent address as per proof of identity आपसे पूछा गया है, तो जो भी आपके पास एड्रेस प्रूफ है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर उनका एड्रेस लिख देना है। सबसे पहले आपको मकान नंबर लिखना है, उसके बाद उनके गाँव का नाम, उनकी सिटी का नाम, उनकी स्टेट का नाम और उनकी सिटी का पिन कोड भी यहाँ पर लिखना है। उसके बाद जो भी उनका मोबाइल नंबर है वो भी यहाँ पर आपको लिख देना है। ये सभी डिटेल्स मेंशन करने के बाद अगर उनका कोई कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस है तो वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि उनके आइडेंटिटी प्रूफ पर एड्रेस अलग होता है, लेकिन वो टेम्परेरी किसी दूसरे प्लेस पर रहते हैं, तो उस केस में आप ये एड्रेस भी मेंशन कर सकते हैं। अदरवाइज इस ऑप्शन को आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं या यहाँ पर सेम भी मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला पेज आ जाता है जहाँ पर ये एड्रेस हमने फिल कर दिया था। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है रेजिडेंशियल स्टेटस, तो जो भी इनका रेजिडेंशियल स्टेटस है, रेजिडेंट इंडियन है तो इंडियन पर टिक करना है, नॉन इंडियन है तो नॉन इंडियन पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर किसी व्यक्ति के पास ओसीआई कार्ड होता है, यानी कि overseas citizen of India card होता है, तो उनके लिए आप यहाँ पर यस करके उनका नंबर भी मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद कोई एनआरआई है या एफएनआई हैं तो उनका एड्रेस यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा। ज़्यादातर केस में आप एनआरआई की पॉलिसी नहीं करते हैं तो इसको आपको ब्लैंक छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे केवाईसी से रिलेटेड डिटेल्स पूछी गई है। सबसे पहले यहाँ पर पूछा गया है कि क्या आप इनकम टैक्स एसएससी हैं, क्या आप इनकम टैक्स पे करते हैं, तो अगर आप पे करते हैं तो येस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका पैन कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। तो यहाँ पर जो भी आपका पैन कार्ड नंबर है वो यहाँ पर आप एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है कि are you registered under GST, तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर है और उसको मेंशन कराना चाहते हैं तो यहाँ पर मेंशन करा सकते हैं, अदरवाइज इस डिटेल को आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है आईडी डिटेल्स, तो जो भी आधार कार्ड की डिटेल्स हैं या आपकी ड्राइविंग लाइसेंस की डिटेल है या वोटर आईडी या पासपोर्ट की डिटेल्स है वो आपको एंटर करनी होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं in case of Aadhaar only last four digit is to be given as ID number. तो यहाँ पर जो भी आपका आधार कार्ड होता है उसको आपको आईडी प्रूफ में देना होगा और जो आधार के लास्ट फोर डिजिट होते हैं केवल वही विजिबल होने चाहिए। अगर यहाँ पर आप आईडी प्रूफ करते हैं सबमिट, उसमें आपको बाकी जो नंबर हैं या डिजिट हैं उनको यहाँ पर आपको हिडन कर देना है या आप पेन से भी इसको काट सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो आपका आईडी नंबर है वो मेंशन करना है आधार कार्ड का और यहाँ पर आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आधार टिक कर देना है क्योंकि हम आधार कार्ड यहाँ पर सबमिट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर आपकी आईडी प्रूफ की कोई डेट ऑफ एक्सपायरी है तो वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपसे ऑक्यूपेशन आपका पूछा गया है, यानी कि आप क्या काम करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ऑक्यूपेशन में आपकी क्वालिफिकेशन पूछी गई है, तो आपने जितनी भी एजुकेशन की है वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन की है तो ग्रेजुएशन लिख सकते हैं। उसके बाद आपने बीकॉम की है तो बीकॉम भी यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है प्रेजेंट ऑक्यूपेशन, आप क्या काम करते हैं, बिजनेस है, सैलरीड है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं सैलरीड। अगर आप सैलरीड है तो, अगर आप बिजनेसमैन हैं तो बिजनेसमैन लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम पूछा गया है, तो अगर आप एक सैलरीड हैं तो आपकी सोर्स ऑफ इनकम सैलरी होगी, तो यहाँ पर आप सैलरी लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है नेम ऑफ प्रेजेंट एम्प्लॉयर, तो जहाँ भी आप जिस भी कंपनी में काम करते हैं उस कंपनी का नाम यहाँ पर आपको लिखना होगा, जैसे कि मैंने लिखा टी सी एस लिमिटेड। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है एग्जैक्ट नेचर ऑफ ड्यूटीज़, तो यहाँ पर आप क्या काम करते हैं टी सी एस कंपनी में, तो वो आपको यहाँ पर लिखना होगा। जैसे कि हम लिख सकते हैं आईटी फील्ड में हम यहाँ पर वर्क करते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है कितने सालों से आप इसमें काम करते हैं, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि चार सालों से हम काम करते हैं, या जितने टाइम से भी आप इसमें वर्क करते हैं वो यहाँ पर आपको लिखना होगा। उसके बाद आपकी एनुअल इनकम कितनी है वो यहाँ पर आपको लिखना है, तो जो भी आपकी एनुअल इनकम होगी एक एस्टिमेट वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, या अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग जो आपकी एनुअल इनकम है वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया है to be answered if employed in armed force, तो अगर आप आर्म्ड फोर्स में हैं तो आपको इन क्वेश्चंस के आंसर करने होंगे, अदरवाइज इन क्वेश्चंस के आंसर आपको करने की ज़रूरत नहीं है, तो इन्हें हम ब्लैंक छोड़ सकते हैं। और अगर यहाँ पर आप किसी आर्म्ड फोर्स व्यक्ति की यहाँ पर पॉलिसी करते हैं तो आपको इन डिटेल्स को फिल करना होगा कि उनका लास्ट मेडिकल एग्जामिनेशन कब हुआ था, कौन सी कैटेगरी में मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ था और वो कौन सी कैटेगरी में आते हैं। ये सभी डिटेल्स आपके जो भी व्यक्ति है, प्रपोजर हैं, उनकी तरफ से प्रोवाइड करा दी जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं जिनका आंसर आपको करना होगा। सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आपका जो ऑक्यूपेशन है, जो आप काम करते हैं, वो किसी स्पेसिफिक हज़ार्ड से रिलेटेड तो नहीं है, या जो भी आप जॉब करते हैं या आपकी जो हॉबीज़ हैं वो डेंजरस तो नहीं है। अगर ऐसा कुछ है तो आपको येस करना है, अदरवाइज़ यहाँ पर आपको नो मेंशन करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि करंटली आप पे कोई इन्वेस्टिगेशन हुई है या आपको कोई जेल में रखा गया है, प्रोसिक्यूटेड किया गया है या कन्विक्टेड किया गया है, या आप पे कोई पेंडिंग केसेस हैं या कोई पेंडिंग चार्जेस हैं, या आप पर कोई क्रिमिनल या सिविल ऑफेंसेस हैं जो कि कोर्ट में चल रहे हैं, उनके बारे में आपको यहाँ पर डिटेल्स देनी होगी। तो अगर आप पे कोई भी इस तरह का केस नहीं है तो आपको यहाँ पर नो पर लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि क्या आप एक पॉलिटिकल एक्सपोज्ड पर्सन हैं, तो यहाँ पर भी आपको नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आप देखते हैं तो यहाँ पर लिखा गया है एग्जिस्टिंग इंश्योरेंस, तो यहाँ पर आपकी कोई इंश्योरेंस पॉलिसी चल रही है तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आपको मेंशन करनी होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कोई भी प्रीवियस इंश्योरेंस है जो कि आपने एलआईसी से लिया हुआ है या किसी और इंश्योरेंस कंपनी से लिया हुआ है, उनकी डिटेल्स यहाँ पर मेंशन करनी होगी। यहाँ पर आपको उन पॉलिसीज़ की डिटेल्स भी एंटर करनी है जो कि तीन साल के दौरान ही सरेंडर हो चुकी है या लैप्स हो चुकी है। तो यहाँ पर आपके प्रीवियस इंश्योरेंस से रिलेटेड आपको ये डिटेल्स एंटर करनी होगी ताकि जो क्लेम है उसमें आपके कस्टमर को कोई भी दिक्कत ना हो। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी है उनकी डिटेल्स को फिल करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहले आपको पॉलिसी नंबर एंटर करना होगा आपके कस्टमर की पॉलिसी का। उसके बाद यहाँ पर कौन सी कंपनी से यहाँ पर इंश्योरेंस पॉलिसी ली हुई है वो एंटर करना है। उसके बाद प्लान नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर सम एश्योर्ड आपको लिखना होगा। उसके बाद अगर आपने टर्म राइडर ले रखा है तो वो लिखना होगा कि कितना टर्म राइडर लिया हुआ है। तो यहाँ पर जो जो डिटेल्स आपके पास हैं वो सभी डिटेल्स आपको यहाँ पर पॉलिसी नंबर वाइज एंटर कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर आपने कब पॉलिसी शुरू की थी वो डेट मेंशन करनी है। अगर आपने पॉलिसी को रिवाइव कराया है तो रिवाइवल डेट एंटर करनी है, या फिर मेडिकल केस है या नॉन मेडिकल केस है वो डिटेल्स आपको एंटर करनी है। जो जो डिटेल्स यहाँ पर आपके पास अवेलेबल हैं वो डिटेल्स यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं, अदरवाइज इसे आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर 14 नंबर पे आपसे फिर से क्वेश्चन पूछे गए हैं कि क्या कोई आपका इंश्योरेंस है वो विड्रॉ कर लिया गया है तो इस पे नो करना है। क्या आपसे कोई इंश्योरेंस एक्स्ट्रा प्रीमियम पर लिया गया है तो नो करना है। उसके बाद इस पर भी आपको नो कर देना है कि आपका जो प्रपोजल है वो किसी और टर्म्स पर एक्सेप्ट नहीं किया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि during the past one year return any policy, तो यहाँ पर भी आपको नो मेंशन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है details of nominee and appointee, तो यहाँ पर आप अपनी पॉलिसी में नॉमिनी बना सकते हैं ताकि आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उस केस में जो क्लेम है वो आपके नॉमिनी को मिल सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंगल नॉमिनी भी आप बना सकते हैं और मल्टीपल नॉमिनी भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं please give percentage share In case of multiple nomination, तो यहाँ पर आप 50-50% दो लोगों को बना सकते हैं, 25% 75% बना सकते हैं। तो अगर आप एक से ज़्यादा नॉमिनी बनाते हैं तो आप परसेंटेज के अकॉर्डिंग नॉमिनी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया है in case of minor nominee please give appointee details, यानी कि अगर आप बच्चे को एज अ नॉमिनी रखना चाहते हैं तो उसके साथ उनके गार्जियन या आपको अपॉइंटी की डिटेल्स लिखनी होगी, क्योंकि अगर यहाँ पर प्रपोजर की डेथ हो जाती है उस केस में ये जो अमाउंट है वो बच्चे के हाथ में नहीं दिया जाता, तो इसीलिए जो उनके अपॉइंटी हैं उनको ही ये पैसा दिया जाता है। उसके बाद जब बच्चा मेजर हो जाता है तो अपॉइंटी की तरफ से मेजर बच्चे को ये पैसा दे दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले नॉमिनी का नाम एंटर करना होगा और उनका एड्रेस एंटर करना है। उसके बाद कितना परसेंटेज ऑफ शेयर देना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लिखना होगा। 100% अगर आप देना चाहते हैं एक ही व्यक्ति को तो यहाँ पर 100% लिखना है। उसके बाद उनकी एज यहाँ पर आपको लिखनी है। उसके बाद यहाँ पर relationship with the life to be assured पूछा गया है कि इन व्यक्ति का जिनका इंश्योरेंस कर रहे हैं उनके साथ क्या रिलेशन है। उसके बाद यहाँ पर अपॉइंटी फुल नेम पूछा गया है, एज पूछी गई है, एड्रेस। अगर यहाँ पर बच्चा माइनर है तो अपॉइंटी की डिटेल्स यहाँ पर आपको मेंशन करनी है, अदरवाइज इसको आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद रिलेशनशिप टू द नॉमिनी, तो यहाँ पर प्रपोजर का नॉमिनी के साथ क्या रिलेशन है वो डिटेल यहाँ पर आपको मेंशन करनी होगी। जैसे कि उनका ये सन हो सकता है, वाइफ हो सकती है, डॉटर हो सकती है, तो वो यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर अपॉइंटी के सिग्नेचर किए जाएंगे अगर यहाँ पर कोई अपॉइंटी है तो। उसके बाद यहाँ पर जो नॉमिनी है या अपॉइंटी है उनका आईडी प्रूफ मेंशन करना चाहें तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर ये मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर प्रपोजर की बैंक डिटेल्स पूछी गई है, तो अगर ये आप बैंक डिटेल्स एंटर करना चाहें, अगर आप यहाँ पर मैच करते हैं तो आपको ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर एंटर करनी चाहिए। उसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको कैंसिल चेक भी डॉक्यूमेंट्स में अटैच करना है ताकि आपकी ये जो बैंक डिटेल्स है वो वेरीफाई हो सकें। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है टैक्स रेजिडेंसी का, तो यहाँ पर आपको नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे की तरफ देखते हैं तो मोबाइल नंबर पूछा गया है प्रपोजर का, तो जो प्रपोजर का मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। उसके साथ साथ प्रपोजर की ईमेल आईडी भी यहाँ पर आपको लिखनी है। अगर किसी की गवर्नमेंट जॉब है तो उस केस में ईमेल आईडी कंपलसरी होती है, ईमेल आईडी ज़रूर यहाँ पर आपको एंटर करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर जो भी लाइफ एश्योर्ड है उनके सिग्नेचर आपको यहाँ पर कराने होंगे, यहाँ पर आप उनके सिग्नेचर करा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो हमें अगली इंफॉर्मेशन फिल करनी होगी वो है प्रपोज्ड प्लान डिटेल्स। जो भी हम प्लान अपने प्रपोजर को देना चाहते हैं वो डिटेल्स हमें यहाँ पर मेंशन करनी होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर पूछा गया है ऑब्जेक्टिव ऑफ इंश्योरेंस, यानी कि हम ये इंश्योरेंस क्यों लेना चाहते हैं। हम यहाँ पर सेविंग्स के लिए भी अपना इंश्योरेंस लेना चाहते हैं और रिस्क कवर के लिए भी इंश्योरेंस लेना चाहते हैं। अगर हम टर्म प्लान की बात करें तो उसमें सिर्फ रिस्क कवर होता है, तो आप उस केस में रिस्क कवर सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपका पर्पस सेविंग के लिए इंश्योरेंस लेना है तो आप सेविंग पर भी टिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है whether proposal is under individual life, employer employee scheme, HUF और MWP।
तो यहाँ पर आपको पता होगा इंडिविजुअल के लिए आप ज़्यादातर इंश्योरेंस पॉलिसी करते हैं तो आपको individual life insurance policy select कर देना है। कुछ लोग यहाँ पर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय स्कीम में भी इंश्योरेंस करते हैं, उनको यहाँ पर टिक करना है। अगर आप किसी एचयूएफ का इंश्योरेंस करते हैं तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है। तो यहाँ पर ज़्यादातर केस में इंडिविजुअल लाइफ पर आपको टिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आप कौन सा टर्म राइडर यहाँ पर देना चाहते हैं, तो आपको इन राइडर्स की सभी की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो आप जो भी राइडर अपने पॉलिसी होल्डर को देना चाहते हैं वो यहाँ पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको प्लान की इंफॉर्मेशन देनी होगी कि कौन सा इंश्योरेंस प्लान आप अपने कस्टमर को देना चाहते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको प्लान नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद आपको कितने साल की इंश्योरेंस पॉलिसी देनी है वो टर्म एंटर करनी होगी और यहाँ पर उसमें कितने साल की प्रीमियम पेइंग टर्म है वो भी लिखना होगा। ये तीनों चीज़ लिखने के बाद आपको सम प्रपोज लिखना है कि कितने लाख रुपए का इंश्योरेंस आप देना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर मोड ऑफ प्रीमियम आपका क्या रहेगा वो आपको लिखना है, yearly, half yearly, quarterly, salary saving scheme, NACH या सिंगल। उसके बाद अगर आपने कोई टर्म राइडर दिया है तो उसका सम प्रपोज्ड कितना है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा। और उसके बाद अगर यहाँ पर क्रिटिकल इलनेस राइडर या एक्सीडेंटल बेनिफिट राइडर भी दिया है तो उसका यहाँ पर अमाउंट आप लिख सकते हैं। अगर आपने यहाँ पर अपनी पॉलिसी को बैकडेट किया है तो वो बैकडेट भी आपको यहाँ पर लिखनी होगी। बैकडेट करने के बाद आपका जो भी प्रीमियम है आपका इसका अगर कोई एप्लीकेबल है तो आपको वो पे करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आप पुलिस पर्सनल हैं तो यहाँ पर कुछ डिटेल्स फिल करनी होगी। तो यहाँ पर पुलिस पर्सनल नहीं है तो आपको इन दोनों ही ऑप्शन को नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है फॉर सैलरी स्कीम पॉलिसीज़, तो अगर आप यहाँ पर सैलरी सेविंग स्कीम में कोई पॉलिसी करते हैं तो आपको ये डिटेल्स फिल करनी है, अदरवाइज इसको आपको ब्लैंक छोड़ देना है या नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है to be answered only if proposing for LIC premium waiver benefit rider. तो यहाँ पर ये डिटेल्स सभी फिल करनी है, LIC premium waiver benefit rider दिया गया है तो हमने यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं किया है तो हमें नो कर देना है इसे। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है कि आपने इस proposal form के साथ साथ क्या कोई और इंश्योरेंस पॉलिसी भी ली है, तो आपको यहाँ पर दोनों ही ऑप्शन में नो कर देना है। अगर आपने इस इंश्योरेंस पॉलिसी के साथ साथ एक और पॉलिसी ली है तो आपको येस करके बताना है कि आपने किसके लिए पॉलिसी ली है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेटलमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर पूछा गया है कि आपके जो मैच्योरिटी बेनिफिट है क्या उसको आप इंस्टॉलमेंट में लेना चाहते हैं, क्या आप डेथ बेनिफिट को इंस्टॉलमेंट में लेना चाहते हैं, तो आप नो कर सकते हैं इन दोनों ही ऑप्शन को। और अगर आप इनको इंस्टॉलमेंट में लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर येस कर देना है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि आप अपने आप को एल आई सी पोर्टल पर रजिस्टर कर सकते हैं, जो कि है W W W dot L I C India dot in website पर जाकर। उसके बाद यहाँ पर सिग्नेचर का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, जिनका भी आप जो भी यहाँ पर प्रपोजर हैं उनको यहाँ पर सिग्नेचर करने होंगे। उसके बाद यहाँ पर आपकी फैमिली डिटेल्स पूछी गई है और आपकी पर्सनल हैबिट्स के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हाइट पूछी गई है सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर में आपको हाइट लिखनी है और आपको वेट यहाँ पर लिखना है जितना भी इनका वेट होगा। वेट किलोग्राम में आपको लिखना है और हाइट आपको सेंटीमीटर में लिखनी होगी।
उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है कि पिछले पाँच सालों में क्या आपने कोई मेडिकल प्रैक्टिशनर से कोई ट्रीटमेंट कराया है, तो आपको नो करना है। और यहाँ पर जो बाकी क्वेश्चंस हैं उनमें भी नो कर देना है। यहाँ पर यही पूछा गया है कि पिछले पाँच सालों में आपकी जो हेल्थ है वो सही थी या नहीं थी। अगर आपकी हेल्थ सही थी और आपने कोई ट्रीटमेंट नहीं कराया है तो आपको नो करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि आपकी हेल्थ से रिलेटेड है। तो अगर आपको कोई भी बीमारी नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, तो आपको इन सभी ऑप्शंस में नो कर देना है। तो यहाँ पर सभी ऑप्शन में हम नो कर देते हैं। ये करने के बाद यहाँ पर अगर आपको कोई प्रॉब्लम थी, कोई डिजीज़ था, तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आपको मेंशन करनी होगी। अगर आपको कोई डिजीज़ है या कोई इलनेस है, उनकी सभी डिटेल्स आपको मेंशन करनी होगी, अदरवाइज़ आप इन्हें ब्लैंक छोड़ सकते हैं। ये करने के बाद आपसे आपकी पर्सनल हैबिट्स पूछी गई हैं। क्या आप यहाँ पर स्मोकिंग करते हैं? अगर करते हैं तो आपको येस करना है, अगर नहीं करते हैं तो आपको नो करना है। क्या आप यहाँ पर अल्कोहल ड्रिंक करते हैं? नो करेंगे। नारकोटिक्स पर नो कर देंगे, ड्रग्स पर भी हम नो कर देते हैं, स्मोक पर भी हम नो कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर कहा गया है कि आपकी हेल्थ का स्टेटस क्या है, तो अगर आप यहाँ पर गुड हैं या एक्सीलेंट है तो आपको वो लिख देना है। अगर आप कोई भी यहाँ पर ये नहीं करते हैं ड्रग्स तो आपको एक्सीलेंट यहाँ पर लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी फैमिली डिटेल्स के बारे में पूछा गया है कि आपकी फैमिली में कौन-कौन है, कितनी एज है और कितने व्यक्ति जीवित है और कितने लोग डाइड हो चुकी हैं, उनके बारे में आपको ये सभी डिटेल्स मेंशन करनी होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपकी फादर की एज आपको लिखनी है, मदर की एज लिखनी है, आपके ब्रदर है तो उनकी एज लिखनी है यहाँ पर। उसके अलावा अगर आपकी कोई सिस्टर है तो उसकी एज यहाँ पर आपको लिखनी है। उसके अलावा यहाँ पर आपकी स्पाउस है तो उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर एंटर करनी है, उनकी एज कितनी है। अगर आपके कोई बच्चे हैं तो वो डिटेल्स यहाँ पर उनकी एज की एंटर करनी है। ये डिटेल्स एंटर करने के बाद उनकी हेल्थ कैसी है आपको ये लिखना होगा। तो यहाँ पर आप गुड लिख सकते हैं या एक्सीलेंट लिख सकते हैं। अगर इनमें से किसी की डेथ हो चुकी है तो उसमें आपको एज एट डेथ भी लिखना होगा, यानी कि डेथ के समय उनकी एज कितनी थी और किस कारण से उनकी डेथ हुई थी, वो रीज़न भी आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। तो ये डिटेल्स आप मेंशन कर सकते हैं, काफ़ी इजीली आप ये डिटेल्स मेंशन कर पाएंगे। उसके बाद अगर आप किसी फीमेल का इंश्योरेंस करते हैं तो आपको उनकी प्रेगनेंसी से रिलेटेड ये कुछ इन्फॉर्मेशन एंटर करनी होगी। तो वो यहाँ पर रिसेंटली प्रेग्नेंट है या नहीं है, उनकी लास्ट डिलीवरी कब हुई थी, उनके हस्बैंड का क्या नाम है, उनकी ऑक्यूपेशन क्या है, उनकी सैलरी क्या है, उनकी कौन-कौन सी पॉलिसी है, वो सभी डिटेल्स यहाँ पर मेंशन की जाती हैं। अगर फीमेल का ये इंश्योरेंस नहीं है तो आपको इसे ब्लैंक छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ सिग्नेचर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर लाइफ एश्योर्ड वाले का यहाँ पर सिग्नेचर आपको करवाना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन देखने को मिल जाती है, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले प्रपोजर का नाम लिखना होगा। उसके बाद यहाँ पर जिस भी डेट को आप प्रपोजर ये दे रहे हैं वो डेट मेंशन करनी है, वो कौन सा दिन है, कौन सा डे है, कौन सा ईयर है और कौन सा मंथ है, वो डिटेल्स आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। उसके बाद जो भी एजेंट है उनके सिग्नेचर यहाँ पर किए जाएंगे। यहाँ पर लिखा गया है सिग्नेचर ऑफ विटनेस, तो आप विटनेस है तो आपको सिग्नेचर करनी होगी। यहाँ पर लाइफ एश्योर्ड यानी कि जो प्रपोजर है उनके सिग्नेचर किए जाएंगे जिनका भी इंश्योरेंस आप कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका ऑक्यूपेशन और एड्रेस लिखा जाएगा, यानी कि एजेंट का यहाँ पर एड्रेस लिखा जाएगा। उसके बाद ये डिटेल्स आपको फिल नहीं करनी है और उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी लाइफ एश्योर्ड है उनके सिग्नेचर करा लेने हैं। उसके बाद यहाँ पर एक और क्वेश्चन दिया गया है जहाँ पर लिखा गया है कि जो भी लाइफ एश्योर्ड है वो इलिटरेट है, तो उनके लिए आपको ये इन्फॉर्मेशन को फिल करना होगा। इसमें यहाँ पर यही लिखा गया है कि कोई इलिटरेट है या कोई दूसरी लैंग्वेज समझता है तो आपने इस फॉर्म के बारे में उनको सही से एक्सप्लेन किया है, तो आपको ये इन्फॉर्मेशन भी फिल करने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन फिर भी अगर आप नाम अपना लिखना चाहें तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। एजेंट का नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा और एजेंट के ही यहाँ पर सिग्नेचर करने होंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अगला जो पेज मिलेगा वो मैच्योरिटी सेटलमेंट का मिलेगा। तो मैच्योरिटी बेनिफिट को आप सेटलमेंट ऑप्शन में लेना चाहे तो आपको ये फॉर्म फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पर डेथ बेनिफिट को भी आप इंस्टॉलमेंट में लेना चाहते हैं तो आपको ये फॉर्म फिल करना है, अदरवाइज़ आप इन दोनों ही फॉर्म को ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेक्शन 14 देखने को मिल जाएगा जो कि आप रीड करना चाहे तो कर सकते हैं। और इसके बाद भी आपको कोई सिग्नेचर का ऑप्शन मिलता है तो वहाँ पर आप लाइफ एश्योर्ड की सिग्नेचर करा सकते हैं।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप इंश्योरेंस से रिलेटेड लेटेस्ट इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आप सभी को हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। धन्यवाद।